नमस्कार दर्शक्मित्रो मैं डॉक्टर केतंशिया अमदावाद गुजराद से आज के वीडियो में आपका स्वागत कर रहा हूँ आज हम बात करेगे फैटी लीवर के बारे में इसके लिए मैंने ये श्टुडियो में इंवाइट की है डॉक्टर दर्वल गुपता को उन् डैनेमिक गेस्ट्रेंट्रोजिस्ट है और वो हमें बताएंगे कि फैटी लीवर क्या है उसके क्या सिम्टम्स होते हैं और क्या-क्या सावदानी रखनी चाहिए उसका क्योर किया है तो डॉक्टर दर्वल भाई वेलकम इन दे स्टुडियो आप बताएंगे कि क्या फैटी उसमें अगरे उसमेंे नहि अजते हैं और यहाज के समय में काफी कॉमन जो फैटी लिवर डिजिस्टिस की किक स्टुड्रिज तो ईसके सिंटम्स К्या होते है सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर्दाओ इस देश इरिवरसिबल लिवर डेमेज होता है जिसको हम सीरोसिस के नाम से जानके हैं जो फैट लिवर के पेशिन्ट होते हैं उनमें 80% प्रतिशत को कोई तकलिफ नहीं रहती है फाइट टो टेन परसंट पेशिछंट में सिफ थकान होना या पेट में हलका सा दर्द होना वही वो सब तकलिफ होती है और अगर पेशेंट सिरोसिस स्टेज में डेवलेप होता है तो उनको सूजन या फिर ब्लीडिंग वगिरा या फिर दीमाग परस और या और भी ऐसी सिम्टम्स रहते हैं तो हम कभी भी कुछ भी जनरल एक्जमेंशन करने के लिए सौनोग्राफिः करवाते हैं तो सौनोग्राफिव के रिपोर्ट में आज बहुत हम देखते है की नीचे इंप्रेशने जाकि में इंपूआइंपूट्ट फैटीसक्ति लिए ट्रस तो उसके साथ उसके ग्रीड भी होते है झंपूछना चाहिए कि अगर क्वया ग्रिडेंद है वन से ट्वक्न को से ट्री तो ज्यादा डेन्जरी एक ग्रेट क्या इंडिकेड करता है। यह बहुत ही इंपोर्टन क्वेशन है आज कल हम सब कोई भी सोनोग्राफिक रिपोर्ट में यह देखते हैं कि फैट लिवर ग्रेड वन टू तो वह एक सोनोग्राफिक क्लासिफिकेशन है जिसमें हमें पता चलता हैं कि वह लिवर में कितना फैट जमा हुआ है मतलब वह एक सोनोग्राफिक फैंडिंग के हिसाब से हम एक ग्रेडिंग बनाता हैं जिसमें इसे लिवर की इकोजनिसिटी बोलता है वह जितनी ज्यादा है उसको ज्यादा ग्रेडिंग देता है यानि कि जो ग्रेड 3 वाला है उसका सोनोग्राफिक में अपेरेंस बहुत ही इकोजनिक म तो भी एड़ान्स लिवर डिजिस हो सकता है यानि की स्टेटो ही पेटाइटी अपर इंपोर्टन नहीं है इसा आप पो डरने की जरूरत नहीं है कि ग्रेड फ्री है तो कुछ ज्यादा डेंजरस है और ग्रेड वन है तो लाइट लेना ऐसा वी नहीं है तो ज्यादा तर लि बहुत ही इंपोरटन्ट रिस फेक्टर ही जो इंपॉत अब इन जा भी एटी लिवर का और हगे चल के जो आकविक। बहुत सर लिएवक रहत रанию का इसे बहुत ही इन से बहुत ही लिए नहीं नहीं if Él भाइटि लिवर को लिव सो नहीं ग्रों से बहुत है जहाँ Gew can rightille तो किसी को पैटी लिवर है उनके पास बहुत टाइम है मतलब कुछ भी अगर कोम्पलिकेशन डेवलप होगा तो भी 20 साल जितना टाइम लगेगा तो क्या कर सकते है मतलब किसी को पैटी लिवर डाइगनोसी हुआ कोई भी स्टेज में वह अलकोल नहीं ले रहा है तो उसको क उसको क्या साथधानी जाहए और असको क्या ऑ्यान रख на ट्रिय yılपर हमन्ना के बती ले था की उर इसको क्या चाहिए पीछ्चेच को मैं रहाए दो सकते है तो सिर्फ हम कंट्रोल ही रख सकते ब्लेड में जायदा होना देन फीमेल्स में कॉमनली पीसी ओडी जो ओर एंसिस्ट बोलते हैं थाइरोड डिजिस यह सब कॉमनली पैटी लिवर के सथ असोशेटिड रहते हैं और पर्टिकुलि उसके जो प्रिवेंशन में में पार्ट वही हैं जो लाइफस्टाल मोडिफिक में जो हैं जो कैलरी रेस्ट्रिक्शन बहुत ही इंपोर्टन है और प्रोटीन यू कैन प्रोटीन डाइट हम ज्यादा ले सकते हैं कैलरी यानि की जो कार्भोहडरेट्स और फैट जिसका मातरा जितनी कम हो ऐसा प्रदर्थ हमें लेने चाहिए तो कॉलेस्ट्रोल भी एक सबभवाडर्स मैं लिए ज्यादा है ओर दोनों को एक दोनी झाए तो क्या डोन को मातरों का कोतर्य जाया तो कि दूनन को ठाग जादा होगा है तो कों मैं जब सकते हैं के जhow स्क्ते हैं की यह डियARKंगी डियर्शन है कि इसका कॉलेस्ट्रोल जायाला होगा। उसका डिकी तो मुझे और कोई टेस्ट आगे करवाने चाहिए दूसरे कोई लिवर फंक्शन टेस्ट की जिसे मुझे कुछ ज्यादा समझ आए लेकिन उनके लिवर में कितना डेमेज है वह जानने के लिए आगे के टेस्ट बहुत जरूरी जैसे की लिवर फंक्शन टेस्ट उसमें लिवर के ब्लड रिपोट करा दें जैसे बिलिरुबीन, SGBT वगरा और साथ में उसका दूसरे रिपोट लाइक की सीरम प्रोटीन लेव लिवर का टुकडा निकल के भी देखने की जरूरत पथी है तो नॉर्मल ब्लड टेस्ट से लेके बायोसिप तक के रिपोर्ट से हम ज्यादा एक्यूरेट हो सकते है कि एक्जरी क्या कंसे स्टेज में है क्या है लेकिन यह स्टेज हम रिवस कर सकते है क्या जो फैटी लिव दुसरा जो आपके साहत में दूसरे बीमार याद या यानि कि जो विप डियपटिस वह को घथा, तो वह कंपलेटली रिवर्सिबल है अगर पेशेंट सेरोजी के डेवलायोम्ट मुझ करना बहुत मुश्किल है वह गःषिबल अजर गिवर्सिबल स्टेज करते हैं वह त लिट्रेचर और जो मेडिकल एविडेंसिस है तो उसमें जो फैटी लिवर है उसमें में जो है वो लाइफटाल यानि की जो डायेट और वही अभी तक यूस्फुल साभित हुए हैं मेडिकेशन का एस सच फैटी लिवर में इतना ज्यादा रूल अगी नहीं है हाँ अगर प सब्सक्राइब में जो है तो लाइश्टाइल के साथ साथ और इस अफ दवाई भी पेशन को है और मुझे कैसे ज्यान रखना चाहिए मतलब कुछ आप पिरेड बता सकते हो कि आज सोनोग्राफी मेरा आया है फैटी लिवर या तो कुछ ब्लट रिपोर्ट में प्रॉब्ल प्रॉब्ल या लिवर फंक्षन टेस्ट है वो सब करने जाहिए उसके बाद में अगर वो नॉर्मल है तो एवरी 6 मंथली सोनोग्राफी रिपीट करनी चाहिए एगर सोनोग्राफी साथ साथ लाइश्टेल मोडिफिकेशन साथ में अगर जो फैटी लिवर तरे चला जाता तो अल्कॉलिक में कुछ ज्यादा प्रॉब्लम सोच सकते हैं लेकिन नॉन अल्कॉलिक है उसको आगे जाने में काफी टाइम है हमारे पास पंदर भी साल यसान नहीं कि आज कुछ टाइग्नोसिस हो और थोड़ी तैम में अपको कोई प्रॉब्लम आ जाएगा तो ये आन बर थायर यूमी पेति हो या या एलो पेति हो आर्यूधी को इक भी हो लेकिन उसे वो इससे वो सकता है रिवर्स सकता है तो कोई इसे गवराने वाली बात नहीं है लिकिन सावदानी जरूरी है और अपनी लाइव स्टेल जो सारे डिजी स्थिस्म है और आपको बड़ आपने पी बता दिया और कुछ हमारे मेरे व्यूवस को बताना चाहते हो तो लाष्ट में बस यही कि जो फैट लिवर है वो मलब इसको अरली डिटेक्ट करेंगे तो उसको आगे जागे जागे प्रिवेंट करना बहुत जरूरी है और वो उसके बहुत मेजर्स काफी एज है आपको कुछ ऐसी मेडिसिन ने लेने हैं लाइश्टाइल में सिफ हलका चेंज करना है और वो दूसरी बीमारी के लिए भी काफी हलफूल है जैसे लाइश्टाइल और डाहिट करेंगे तो साथ में आपको डायबिटीज है हार्ट प्रोब्लेम है या फिर जो ब्लड प्रे तो दर्शक मित्रो हम अबार व्यक्ता करते हैं थैंक्यू बताते हैं डॉक्टर दवल गुपता जी को कि जो खुट डीम होके ही हमारी ये शौट बात के लिए भी उन्होंने टाइम निकाला है यंग डैनेमिक डॉक्टर दवल गुपता अमदाद में ही प्रेक्टिस करते ह है और इस तरह के उन्होंने काफी जगा पे अपने पेपर्स भी प्रिजंट किये हैं और कभी भी कुछ अवेनिस का प्रोग्राम हो तो हमें हमेशा सहयोग देने के लिए तैयार रहते हैं तो थैंक्यू डॉक्टर दवल जी थैंक्यू